हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to quant study. आज हम करने जा रहे हैं हाई लेवल क्वांट जो कि मेंस के लिए है, उसका पार्ट नंबर थ्री। शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो हम हाई लेवल क्वांट की सीरीज ले रहे लेके आए हैं, इसमें हर जो वीडियो है उसमें पांच ही क्वेश्चंस होंगे, ना पांच से ज़्यादा ना पांच से कम। हर वीडियो में पांच क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन जो होगा हाई लेवल के लिए ही होगा। तो शुरू करते हैं बिना किसी देर के। अगर आप इसे खुद ट्राई करना चाहते हैं तो एक बार इसे ट्राई कीजिए, ठीक है। अगर आपसे नहीं भी होता तो मैं आपको ये आंसर बता ही देता हूँ। तो अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे ट्राई कीजिए। हम चलते हैं हमारे सोल्यूशन पर। देखिए क्वेश्चन हमारा कह रहा है person take loan of 200, ठीक है, 200 का उसने लोन लिया, प्रिंसिपल है, 5% सिंपल इंटरेस्ट, तो सिंपल इंटरेस्ट का रेट है हमारा 5% का। He returns 100 at the end of one year. In order to clear his dues at the end of two year he would pay. अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इस क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है। अगर ये नॉर्मल क्वेश्चन होता कि एक बंदे ने इतना प्रिंसिपल लिया है, 5% उसका रेट है और time है टू इयर्स का, तो बताइए दो साल के बाद जो वो अमाउंट रिटर्न करेगा वो कितना होगा। तो अमाउंट क्या आएगी, सिंपल जो हम लगाते थे एस आई निकालते थे, S I is equals to P into R, rate क्या है पांच परसेंट इंटू time अपॉन हंड्रेड, तो इससे ये गया फाइव टू ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, सिंपल इंटरेस्ट होगा हमारा ट्वेंटी, प्रिंसिपल था हमारा दो सौ, तो हमारी दो साल के बाद जो अमाउंट रिटर्न करनी होती थी वो होती थी टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज। ये है जनरल प्रोसीजर। ये कब होता है, जब हमने स्टार्टिंग में एक प्रिंसिपल ले लिया और दो साल तक कुछ अमाउंट रिटर्न नहीं की, सीधा दो साल के बाद ही रिटर्न की, तब आता है ये वाला मेथड। पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि उसने एक साल के बाद हंड्रेड रुपीज रिटर्न किए। अब हम सीधा दो ईयर की कैलकुलेशन नहीं करेंगे, हम एक एक साल की करेंगे। क्यों? क्योंकि बीच में उसने हंड्रेड रुपीज का अमाउंट रिटर्न कर दिया है। तो दो सौ था, ठीक, उस पे पांच परसेंट का इंटरेस्ट लगा, यानी दस रुपये आ गया आपका इंटरेस्ट, ठीक है। तो एक साल के बाद उसको कितना अमाउंट रिटर्न करना था, उसको करना था दो सौ दस रुपए, दो सौ प्रिंसिपल और दस रुपए इंटरेस्ट। इतनी चीज क्लियर हुई। उसमें से उसने कितना अमाउंट किया, सौ रुपए वापस कर दिए। अब देखिए एक बेसिक प्रिंसिपल है, एक बेसिक चीज क्या होती है, जब भी ये चीज रिटर्न कोई बंदा रिटर्न करता है ना अमाउंट, वो कटती है हमारे प्रिंसिपल में से, ठीक है, इंटरेस्ट में से नहीं कटती, वो कटती है हमारे प्रिंसिपल में से। यानी अगर आपको दो सौ दस रुपए मेरे को देने हैं, पर आप कहते हो मेरे पास अभी दो सौ दस रुपए जुड़े नहीं है, मेरे पास सिर्फ सौ ही रुपए जुड़े हैं, तो मैं इसे मानूंगा कि जो मैंने अपना अमाउंट दिया था दो सौ दस रुपए, मैं पहले इस अमाउंट को पूरी करने की कोशिश करूंगा। तो मैं कहूंगा ठीक है भाई, सौ रुपए तूने मेरे को वापस कर दिए, अब तेरे को जितना मैंने अमाउंट दिया था उसमें से सौ रुपए वापस करने हैं प्लस इंटरेस्ट।
इतनी चीज क्लियर हुई। उसने मेरे को जो सौ रुपये दिया वो मैंने अपना पहले, सबसे पहला मेरा मोटिव तो यही होगा ना, अगर मैं किसी को पैसा दे रहा हूं सबसे पहला मेरा मोटिव होगा कि जितना मैंने दिया है उतना तो मेरे को आए, ताकि मेरे को नो प्रॉफिट नो लॉस हो। उसके ऊपर इंटरेस्ट कैसे निकलवाना है उस बंदे से, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। तो वही चीज हमारे क्वेश्चन में हुई है कि उसने सौ रुपये दिया, दो सौ दस देना था उसको, उसने सौ रुपये दिया, बचा कितना एक सौ दस। इतनी चीज क्लियर हुई। अब जो एक सौ दस है उसमें से प्रिंसिपल कितना होगा, सौ रुपये, ठीक। और जो इंटरेस्ट था पहले साल का वो कितना है, दस रुपए। अब हमारे पास नया प्रिंसिपल आ गया एक सौ रुपए, ठीक, इतनी चीज क्लियर। अब हम जो नेक्स्ट इंटरेस्ट लगाएंगे वो इस एक सौ रुपए पे लगाएंगे। इस एक सौ रुपए पे हमें इंटरेस्ट कितने का लगाना है, पांच परसेंट का। अब सेकंड ईयर की बात चल रही है, ठीक है। पांच परसेंट का इंटरेस्ट लगा एक सौ रुपए पे, कितना बना हमारा इंटरेस्ट, पांच रुपीस। तो दस रुपीस पहला इंटरेस्ट, पांच रुपीस दूस-, दूसरा इंटरेस्ट, यानी पंद्रह रुपीस का इंटरेस्ट है जो दूसरे साल के एंड में उसको लौटाना है, और सौ रुपए उसका प्रिंसिपल है। तो टोटल कितना अमाउंट जो वो दूसरे साल लौटाएगा वो होगा एक सौ पंद्रह रुपीस। क्लियर हुई ये चीज। हमने क्या किया, हमारा पहले साल का जब सारा, अ, खर्चा खुर्चा जो भी है उसने रिटर्न किया, उसके बाद हमारे पास बचा एक सौ दस रुपए, ठीक है। मैंने आपको बताया हमारा पहली प्रायोरिटी होती है प्रिंसिपल, तो इस एक सौ दस में से प्रिंसिपल कितना बचा था, सौ रुपए, क्योंकि दो सौ में से सौ रुपए तो उसने दे दिए, ठीक है, बचे सौ रुपए। पहले मैं इस सौ रुपए की रिकवरी करूंगा, उसके बाद मैं इंटरेस्ट की सोचूंगा। तो ये आ गया मेरा प्रिंसिपल, ये आ गया मेरा इंटरेस्ट। अब जो नेक्स्ट लगेगा इंटरेस्ट वो इस प्रिंसिपल लगेगा। हमारा प्रिंसिपल चेंज हो गया ना, पहले था दो सौ रुपए, अब हो गया सौ रुपए। इस पे लगा पांच परसेंट का इंटरेस्ट, तो पांच आया इंटरेस्ट, दस पहले से था, पंद्रह हो गया इंटरेस्ट, सौ है मेरा अमाउंट जो वो देगा, तो टोटल एक सौ पंद्रह रुपीस मुझे वो देगा। खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक बंदा है, उसने छब्बीस सौ रुपए चार, छह और आठ परसेंट पे इंटरेस्ट की, अ, इन्वेस्ट किए, सिंपल इंटरेस्ट पे। इन दी एंड उसको सेम इंटरेस्ट मिला, सब पे सेम इंटरेस्ट मिला है। इंटरेस्ट याद रखना, सेम अमाउंट नहीं, सेम इंटरेस्ट मिला है। तो उन्होंने पूछा है मनी इन्वेस्टेड एट फोर परसेंट कितनी होगी। जब भी हमारा कोई चीज तीन पार्ट में डिवाइड हो रही हो ना, जैसे चार, छह और आठ में डिवाइड हो रही है, तो हम क्या करेंगे, P one plus P two plus P three मान लेंगे छब्बीस सौ रुपए। अब पी वन इन्वेस्ट होगा फोर परसेंट पे, पी टू इन्वेस्ट हो रहा है सिक्स परसेंट पे और पी थ्री इन्वेस्ट हो रहा है एट परसेंट पे। तो मैं ये एक चीज कह सकता हूं कि फोर परसेंट का जो पी, अ, पी वन पे इंटरेस्ट आया है, तो फोर पी वन हमने मान लिया उसका, अ, सिंपल इंटरेस्ट। सिक्स पी टू आया सेकंड वाले का और एट पी थ्री आया थर्ड वाले का। अब उन्होंने कहा था कि तीनों इंटरेस्ट बराबर होने चाहिए, तो मैंने बराबर कर दिए हुए हैं। जब परसेंटेज हटेगा तो डिवाइड में हंड्रेड भी तो आएगा, ठीक है। अब मैंने पहले क्यों नहीं हंड्रेड लिखा, क्योंकि मुझे पता था जब मैं इक्वेट करूंगा हंड्रेड से हंड्रेड तो कट जाएगा। साथ में टू थ्री फोर ये टू के टेबल में आता है, तो हमारे पास आ गया two P one is equals to three P two is equals to four P three. अब मुझे P one is to P two is to P three की रेशियो मिल जाए तो मैं उनको एड अप करूंगा, और कंपेयर कर लूंगा हमारे 2600 से, तो हमारे 1 यूनिट की वैल्यू आ जाएगी। 1 यूनिट की वैल्यू आई तो हम 4% वाले की भी जो 4% पे इन्वेस्ट हुआ है यानी कि P1 जो है उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। ठीक, तो वही चीज हम करेंगे। अब मुझे बस आपसे एक चीज जाननी है कि ये जो two P one is equals to three P two is equals to four P three है, इसको हम P one is to P two is to P three की रेशियो में कैसे कन्वर्ट करेंगे, कौन सा मेथड लगेगा जो इसको कन्वर्ट करेगा। अगर आपका जवाब है कि हाइड मेथड, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है। तो हमारे पास कुछ ऐसा था, ठीक, तो हमने लगाया हाइड मेथड। पी वन के लिए आया थ्री इंटू फोर यानी कि फोर थ्री ट्वेल्व, पी टू के लिए आया फोर इंटू टू यानी कि एट, और पी थ्री के लिए आया थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। इसको और छोटा कर लेते हैं, six is to four is to three आई हमारी P one is to P two is to P three की रेशियो। तो इनको एडअप कर लेते हैं, तेरह आ गया, ठीक, तेरह की वैल्यू है छब्बीस सौ, एक की वैल्यू आ गई दो सौ। अब जो चार परसेंट पे इन्वेस्ट हुआ था वो कौन सा था, वो था पी वन। पी वन की वैल्यू क्या है, सिक्स यूनिट। अगर एक की वैल्यू है दो सौ तो छह की वैल्यू होगी बारह सौ, और यही बारह सौ है हमारा वो वाला अमाउंट जो कि फोर परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर इन्वेस्टेड था, हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है कि A can complete a task in fifteen days, ठीक है, ए जो है एक टास्क को फिफ्टीन डेज में खत्म कर लेता है। B is fifteen, fifty percent more efficient than A, more efficient. अब हम ये कैसे करेंगे, देखो एफिशिएंसी की बात चल रही है, हमने लिखा ए बी, ऊपर लिख लिया एफिशिएंसी, एफिशिएंसी यानी स्पीड, और नीचे लिख लिया time, ठीक, एफिशिएंसी का इन्वर्स होगा time. तो अगर ए की एफिशिएंसी हम हंड्रेड माने, फिफ्टी परसेंट मोर का मतलब आ गया बी की एफिशिएंसी है डेढ़ सौ, ठीक, यानी टू इज टू थ्री की रेशियो में है इनकी एफिशिएंसी। तो time क्या होगा, थ्री इज टू टू की रेशियो में। इतनी चीज क्लियर हुई। अब ए कितना time ले रहा है, ए ले रहा है पंद्रह दिन, तो थ्री की वैल्यू होगी फिफ्टीन डेज। बी कितना time लेगा, बी time लेगा वन की वैल्यू आ गई फिफ्टीन बाय थ्री यानी कि पांच, और टू की वैल्यू आ गई टेन डेज। ये चीज क्लियर हुई, इतनी चीज आई होप आपको क्लियर हो गई है। तो बना लेते हैं वही चीज, ए बी पंद्रह दस तीस, और हमारी एफिशिएंसी थी टू इज टू थ्री की रेशियो में। क्लियर। अब इन्होंने कहा है both A and B started working together on the task, after few days B left. कितने दिन बाद हमें नहीं पता। And A finish the remaining one third of the given work. अब ए ने अगर वन थर्ड वर्क को खत्म किया है तो थर्टी का वन थर्ड क्या होगा, टेन, ठीक है। अगर टेन यूनिट्स ए अकेले खत्म कर रहा है तो वो कितने दिन लेगा इन टेन यूनिट्स को खत्म करने के लिए? दस यूनिट्स का काम खत्म करना है, एक दिन में वो दो यूनिट काम खत्म कर रहा है, यानी कि ए पांच दिन ले रहा है इस काम को खत्म करने के लिए। पांच दिन में ए ने किए टेन यूनिट, तो ए प्लस बी ने कितना काम किया होगा? तीस में से टेन तो सिर्फ ए कर रहा है, तो तीस में से बीस कर रहे हैं ए प्लस बी। क्लियर हुई? ये जो टेन यूनिट है जो हमारा क्वेश्चन का एंड पार्ट कह रहा था, remaining one third of given work A ने खत्म किया है, ये किया है सिर्फ और सिर्फ ए ने, यानी टेन यूनिट खत्म किया है ए ने। तो बचा हुआ जो काम होगा यानी ट्वेंटी यूनिट जो काम होगा वो किसने खत्म किया होगा? ए और बी ने, क्योंकि both A and B started working together. अब देखते हैं कि ए और बी ने वो ट्वेंटी जो यूनिट काम है वो कितने में खत्म किया होगा। हमारा ए की एफिशिएंसी थी टू, बी की एफिशिएंसी थी थ्री, टोटल एफिशिएंसी आ गई इनकी फाइव, यानी एक दिन में वो पांच यूनिट का काम कर रहे हैं। एक दिन में वो पांच यूनिट का काम कर रहे हैं, बीस यूनिट उनको टोटल काम करना है, तो बीस से अगर मैं पांच को डिवाइड कर दूं हमारे पास चार दिन आ जाएगा, यानी कि ये जो बीस यूनिट काम है ए और बी मिलके चार दिन में खत्म कर रहे हैं। तो इन्होंने आगे पूछा है for how many days A and B work together. आपका आंसर आपकी नजरों के सामने है, तो फोर डेज आ गया हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा I guess profit and loss का। तो क्वेश्चन कह रहा है cost price of B is two hundred more than cost price of A, ठीक। B is sold at ten percent profit and A is sold at forty percent loss. देखिए ए की प्राइस अगर एक्स है, बी की प्राइस आ जाएगी एक्स प्लस टू हंड्रेड। अब बी जो है वो टेन परसेंट प्रॉफिट पे बिक रहा है, तो इस पे होगा हमें टेन परसेंट प्रॉफिट और इस पे होगा हमें फोर्टी परसेंट लॉस। इतनी चीज क्लियर हुई। And selling price of A and B are in ratio four is to one. तो अपना काम हम करना शुरू करते हैं। ये थी हमारी सीपी। अगर मैं आपको कहूं CP into profit slash loss upon hundred is equals to SP, तो ये चीज गलत नहीं होगी, ये चीज मैंने आपको बताई है पहले ही। तो इन्होंने एसपी की रेशियो दी हुई है हमें फोर इज टू इलेवन की। SP of A upon SP of B is equals to four is to eleven, यही चीज हमें दी हुई है। हम सीधा एसपी पर काम करते हैं। ए की एसपी क्या होगी? एक्स, ये है सीपी इंटू चालीस का लॉस हो रहा है यानी कि साठ बाय हंड्रेड, क्लियर। और बी की एसपी क्या होगी? X plus two hundred into profit हो रहा है दस परसेंट का, एक सौ दस बाय हंड्रेड। और इनकी ये रेशियोज दी हुई हैं, तो हम सीधा इन्हीं पे काम करते हैं, ठीक। सो हमने एस पी ए और एस पी बी की जगह उनकी वैल्यूज डाल दी। अब हम काटना वाटना शुरू करेंगे। ये गया, ये गया, इससे ये गया। अब हमारे पास आया four by eleven is equals to six x by eleven x plus two hundred. देखा आपने, मैंने इस वाली इक्वेशन को एक्सपेंड नहीं किया, मैंने एज इट इज रहने दिया और मैंने अपना काटना वगैरह सब शुरू कर दिया और हमारी इक्वेशन कितनी ईजी हो गई। इससे ये गया, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब ये जाएगा इस तरफ, ठीक है, तो हमारे पास थ्री एक्स आ जाएगा, two into x two x plus two into two hundred आ गया हमारे पास फोर हंड्रेड। जब ये इस तरफ जाएगा तो माइनस होगा, यानी एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर हंड्रेड। तो एक्स क्या था, ए का सीपी, यानी सीपी ऑफ ए आ गई हमारे पास फोर हंड्रेड। अब उन्होंने पूछा अगर ए को हम बीस परसेंट लॉस पे बेचें तो ए की एसपी क्या होगी। बीस परसेंट क्या होगा इस, अ, चार सौ का, अस्सी। अगर चार सौ में से हम अस्सी काट देंगे तो तीन सौ बीस आ जाएगी एसपी ऑफ ए, ठीक। ये आ गया हमारा फाइनल आंसर जो कि है ए। और एक बार मैं आपको फॉर्मूला पुट करके दिखा देता हूं अगर आपको ये चीज समझ नहीं आई ऐसे तो। फोर हंड्रेड हमें हो रहा है बीस परसेंट का लॉस, यानी कि अस्सी बाई सौ is equals to S P of A. Eight four ज़ा थर्टी टू, थ्री ट्वेंटी आ गया हमारे पास एस पी ऑफ ए। दोनों तरीकों से आप कर सकते हैं, फॉर्मूला पुट करके या सीधा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, A starts a business with investment of seventy five thousand. A ने एक बिजनेस शुरू किया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड से, ठीक। Capital of A is twenty five percent less than capital of B. फिलहाल इस पे काम करते हैं। अब ए और बी की रेशो ले लेते हैं कैपिटल की। अगर बी की हंड्रेड है कैपिटल तो ए की पच्चीस परसेंट कम है हंड्रेड से, यानी पचहत्तर होगी। उन्होंने पच्चीस परसेंट नहीं कहा, ए की जो कैपिटल है वो पच्चीस नहीं होगी, वो हंड्रेड से पच्चीस परसेंट कम है, तो ए की कैपिटल होगी पचहत्तर। अब हम कंपेयर कर लेते हैं, पचहत्तर की वैल्यू है पचहत्तर हजार, तो सौ की वैल्यू होगी एक लाख। ये चीज क्लियर है, तो उसी पे काम करते हैं। ए बी कैपिटल है पचहत्तर हजार और कैपिटल है एक लाख, इतनी चीज क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, B who joins two month after starting. तो ए तो स्टार्टिंग से ही रहा, तो बी ने जो है वो टू मंथ्स लेटर ज्वाइन किया, ठीक। C got eleven by thirty of total profit at the end of the year. C joined business with A. C ने स्टार्टिंग में ही ज्वाइन किया, जब ए ने ज्वाइन किया तब सी ने ज्वाइन किया और बी ने दो मंथ बाद ज्वाइन किया, ठीक है। सी की कैपिटल होगी कुछ एक्स। अब मेरे को एक चीज बताइए, अगर हम इनकी रेशोज निकाल लें, देखो इसने बारह महीने काम किया, इसने बारह महीने काम किया, इसने दस महीने काम किया, क्योंकि दो मंथ लेटर ज्वाइन किया है। हम इनकी रेशोज निकाल लें तो रेशोज क्या होंगी, टू से गया फाइव, टू से गया सिक्स, टू से गया six, seventy five thousand into six is two, six x is two, five lakh, ठीक। ये होगी हमारी काफी बड़ी बड़ी कैलकुलेशन। अब सी को इलेवन बाय थर्टी टोटल में से प्रॉफिट हुआ है, हम क्या करते हैं इलेवन बाय थर्टी में से थर्टी को मान लेते हैं टोटल प्रॉफिट, जिसमें से सी को हुआ है इलेवन यूनिट्स का, ठीक, इलेवन यूनिट्स का प्रॉफिट हुआ है सी को। हमारा यहां पर सी को प्रॉफिट दिख रहा है सिक्स एक्स का, और टोटल प्रॉफिट क्या होगा, ये प्लस ये प्लस ये, ठीक है, वो आएगा हमारा इधर डिनोमिनेटर में, ठीक। इसको हम कंपेयर कर देंगे इलेवन बाय थर्टी से और सारी कैलकुलेशन कर लेंगे, हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। डिनोमिनेटर में क्या आएगा, एक तो आएगा पांच लाख, अब 75,000 इंटू टू होता है हमारे पास डेढ़ लाख, वही 75,000 इंटू फोर हो जाएगा हमारे पास तीन लाख, और 75 इंटू सिक्स हो जाएगा हमारे पास चार लाख पचास हजार। इतनी चीज क्लियर हुई। पांच लाख और चार लाख पचास हजार को जब हम ऐड करेंगे हमारे पास आ जाएगा नौ लाख पचास हजार। ये आ गया हमारा वैल्यूज प्लस सिक्स एक्स भी तो आना था, ठीक है। ऊपर आएगा हमारा न्यूमिनेटर में six x is equals to eleven by thirty. इतनी चीज क्लियर। तो अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, थर्टी इंटू सिक्स आ गया हमारे पास one eighty x is equals to eleven into six x आ गया हमारे पास sixty six x is plus ninety five thousand into eleven. तो नाइन्टी फाइव इंटू इलेवन होगा वन जीरो फोर फाइव और जीरो कितने हैं, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन चार, ठीक है, ये आ गई हमारी वैल्यू। अब माइनस कर लेते हैं, 180 में से 60 गए 120, 120 में से 6 और गए तो 114 एक्स की वैल्यू आ गई one zero four five zero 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 zero. तो हमारे एक्स की वैल्यू आ जाएगी समथिंग 91,666.6, कुछ ऐसी वैल्यू आएगी। ए की कैपिटल थी 75,000, एक्स क्या है सी की कैपिटल, तो सी की कैपिटल आ गई 91,666, तो क्लियरली आपका कैपिटल ऑफ सी जो है वो ग्रेटर देन ए है, आपका ए ऑप्शन। ये हमने अपना क्वेश्चन सॉल्व किया और स्क्रीन की तरफ देखा और हमने देखा कि एक ही क्वेश्चन में पूरा time ओवर हो गया। तो ऐसे नहीं करना, अब हम करेंगे ट्रिक पे काम। सो, हमारा क्वेश्चन कह रहा था कि ए की कैपिटल है 75,000 और हमने ए इज टू बी की रेशियो भी निकाली थी। तो हम क्या करेंगे, 75,000 को 75 मान लेंगे और 1 लाख को 100 मान लेंगे। इतनी चीज क्लियर। ए ने काम किया 12 महीने, बी ने काम किया है 10 महीने। अब इनके रेशियोज निकाल लेते हैं, ठीक। थ्री सॉरी टू सिक्स twelve, to fifty जा, फिर आ गया फिर से टू थ्री, यहां पर आ गया टू ट्वेंटी फाइव जा और ट्वेंटी फाइव थ्री जा। हमारी ए इज टू बी की रेशियो आ गई नाइन इज टू टेन में। इतनी चीज क्लियर हुई। अब क्वेश्चन देखते हैं हमारा, C got eleven by thirty of total profit. अगर हम कहें कि eleven by thirty of total profit है, इसको मान ले हम टोटल प्रॉफिट, जैसा कि पिछले वाले में किया था हमने, और ये आ गया हमारा सी का प्रॉफिट। अगर 30 में से सी को 11 यूनिट्स मिल गए तो ए प्लस बी को कितने मिल रहे हैं, ए प्लस बी को 19 यूनिट मिल रहे हैं। 30 में से सी को मिले 11, जो बचे हुए होंगे वो मिलेंगे ए प्लस बी को, यानी कि 19 यूनिट। तो वही चीज हमने लिखी। नेक्स्ट चीज हम अपनी रेशियोज में देखते हैं। रेशियोज में ए और बी को क्या प्रॉफिट मिल रहा है, 10 प्लस नाइन, यानी कि 19 यूनिट का ही, यानी हमारी वैल्यू मैच कर गई। तो हम अगर इनकी रेशियोज को लिखें तो वो कैसे लिखी जाएंगी, A is to B is to C की रेशियो आ रही है nine is to ten is to eleven की। ए को 9 यूनिट का प्रॉफिट मिल रहा है, बी को 10 का, सी को 11 का। अब देखिए बी तो 10 महीने काम कर रहा था और बी पर हमें काम करना भी नहीं है।
ए ने जितना अमाउंट इन्वेस्ट किया और 12 महीने काम किया, सी ने जितना अमाउंट इन्वेस्ट किया और 12 महीने काम किया, तो ये आ गई ए इज टू सी की प्रॉफिट की रेशियोज। तो मंथ तो सेम है, यानी कि मंथ तो हमारा प्रॉफिट ला नहीं सकते, हमारा प्रॉफिट कौन ला सकता है, इन्वेस्टमेंट। तो यानी कि ए जो सी की इन्वेस्टमेंट होगी वो ए से ज्यादा ही होगी, तभी उसको जो रिटर्न है वो भी रेशो में ज्यादा का मिल रहा है। तो हमारा ऑप्शन ए आ गया हमारा correct answer, X is greater than Y where X is capital of C and Y is capital of A. ये था हमारा शॉर्टकट। इसी के साथ हमारा आज का जो पार्ट है, part three of high level questions for mains, वो होता है खत्म। Thank you so much for watching.